Hi students, welcome back to RSP Rohan Sir Physics. Uh, this is the YouTube channel named RSP Rohan Sir Physics. आज इस लेक्चर वीडियो के अंदर हम समझेंगे कि यदि हमारे पास कोई भी एक इलेक्ट्रिकल dipole है और इस इलेक्ट्रिकल dipole की एक equatorial लाइन पर यदि हम कोई पॉइंट ले लें तो उस पर इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन क्या होगा, कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये कंसेप्ट हम इस लेक्चर वीडियो के अंदर सीखने वाले हैं। लास्ट लेक्चर वीडियो के अंदर हमने समझा था कि यदि हमारे पास कोई भी एक इलेक्ट्रिकल dipole है तो उसकी एक्सियल लाइन पर यदि हम कोई पॉइंट लें तो वहाँ पर इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन क्या निकल करके आता है, तो वो हमने कैलकुलेट किया था लास्ट लेक्चर वीडियो के अंदर। और इस लेक्चर वीडियो के अंदर हम समझेंगे इलेक्ट्रिकल dipole की equatorial लाइन पर यदि कोई पॉइंट लें और वहाँ पर इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी निकालें तो उसका एक्सप्रेशन क्या होगा। तो पहले यूट्यूब चैनल का जो प्रमोशन है वो कर लेते हैं। तो यूट्यूब चैनल का जो नाम है वो है RSP Rohan Sir Physics। आप यूट्यूब सर्च बॉक्स में जा कर के वहाँ पर राइट कर सकते हैं RSP Rohan Sir Physics, तो आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी। सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है। यहाँ पर सारे ही जो चैप्टर्स हैं आपके क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स के वो सारे ही अपलोड किए जा चुके हैं। तो आप वन बाई वन जिस भी चैप्टर के अंदर आपकी जो भी प्रॉब्लम है तो वो आप आसानी से देख सकते हैं। तो लेक्चर वीडियो को अपना स्टार्ट करते हैं। We have to find out the electrical field intensity on equatorial point due to an electrical dipole. अब इलेक्ट्रिकल dipole के बारे में यदि आपको समझना है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के आपको वीडियो मिलेगी electrical dipole on axial point. उसी लेक्चर वीडियो के अंदर हमने इलेक्ट्रिकल dipole को बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझाया हुआ है। तो इलेक्ट्रिकल dipole बेसिकली एक सिस्टम ही होता है और जिसके एक एंड पर माइनस चार्ज होता है और दूसरे एंड पर प्लस चार्ज होता है और उन दोनों के बीच में एक फाइनाइट डिस्टेंस होती है जो कि बहुत स्मॉल होती है। तो उस तरीके के सिस्टम को हम कहते हैं इलेक्ट्रिकल dipole. तो यहाँ पर हमने एक इलेक्ट्रिकल dipole ले लिया। This is plus Q charge, this is minus Q charge and distance between them is 2a. This will be its center. Now this is The equatorial line. Equatorial line का मतलब तो आप समझते ही है ना कि भाई जो लाइन एक सिस्टम को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करे उसको हम क्या कहते हैं, equatorial line कहते हैं। तो ये जो लाइन मैंने यहाँ पे ड्रॉ, ड्रॉ की है, डॉटेड जो लाइन है वो यहाँ पर क्या है, एक equatorial line है। तो यहाँ मैं एक पॉइंट, अ, कंसिडर कर लेता हूँ यहाँ पे, चलो यहाँ पे मैंने पॉइंट कंसीडर कर लिया, पॉइंट पी। अब इस पॉइंट पी पे इस इलेक्ट्रिकल dipole की वजह से मुझे क्या फाइंड आउट करना है, electrical field intensity find out करना है। तो पहले प्लस क्यू चार्ज जो है वो यहाँ पर इस पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी क्रिएट करेगा, उसी तरीके से माइनस चार्ज भी क्रिएट करेगा। तो फिर मुझे निकालना क्या है, मुझे निकालना है कि प्लस चार्ज और माइनस चार्ज ने जो क्रिएट किया टोटल, यानी कि वेक्टर सम, क्योंकि electrical field is a vector quantity. तो मुझे प्लस चार्ज के द्वारा जो इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी क्रिएट हुआ, मान लो वो ई वन हुआ, और माइनस क्यू चार्ज के द्वारा मान लो वो ई टू हुआ, तो electrical field is a vector quantity. तो मुझे ई वन और ई टू का यहाँ पे क्या निकालना है, वेक्टर सम निकालना है। मैंने कंसिडर किया कि यहाँ पे जो सेंटर है इस इलेक्ट्रिकल dipole का वो है ओ, और इस पी पॉइंट की जो डिस्टेंस है फ्रॉम ओ वो मैंने कंसिडर की यहाँ पे, दिस इज वाई। ओके, अब इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी यदि प्लस चार्ज से आप निकाल रहे हो तो पहले आपको ये पता हो कि इस प्लस क्यू चार्ज के द्वारा जो इस पॉइंट पी पे इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी क्रिएट हुई होगी उसकी डायरेक्शन क्या होगी, क्योंकि भाई electrical field is a vector quantity, so we have to first draw the direction. तो हम जानते हैं कि यदि हमारे पास चार्ज प्लस का होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, तो इलेक्ट्रिकल फील्ड की डायरेक्शन कैसी होती है, उससे अवे होती है। तो यहाँ पर जो पॉइंट पी है, डायरेक्शन जो होगी वो आपकी किस तरीके से होगी, अवे होगी। This will be the direction. So this will be the direction of the electrical field intensity created by plus Q charge. मैंने कंसीडर कर लिया कि वो क्या है, वो ई वन है। और इस पॉइंट पी और इस प्लस क्यू चार्ज के बीच में जो डिस्टेंस मैंने, अ, कंसीडर कर लिया वो मैंने कंसीडर कर लिया, this will be R. Plus Q charge से ये जो सेंटर है इलेक्ट्रिकल dipole का, यहाँ तक जो डिस्टेंस होगी, you know it will be half of two A, that it will be A. और उतनी ही डिस्टेंस कहाँ से कहाँ तक होगी, ओ से लेकर के माइनस क्यू तक होगी, it will also be A. अब ये प्लस क्यू चार्ज के द्वारा जो इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी क्रिएट हुई है इवन इस पॉइंट पी पर, वो तो हमने ड्रॉ कर दी है डायरेक्शन उसकी। अब उसी तरीके से माइनस क्यू चार्ज के द्वारा जो इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी क्रिएट हुई होगी उसकी भी पहले हम क्या कर लेते हैं, डायरेक्शन को ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये माइनस क्यू चार्ज है, मैंने कंसिडर कर लिया इसने E two electrical field intensity create किया होगा। लेकिन माइनस चार्ज जो होता है, इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी की जो डायरेक्शन होगी, इलेक्ट्रिकल फील्ड की जो डायरेक्शन होगी वो माइनस चार्ज की तरफ होती है, towards minus charge. So The direction of the electrical field intensity created by this minus Q charge is towards minus Q and it will be E2. अब चूंकि ये पॉइंट P जो है वो equatorial line पर है, इस वजह से जितना डिस्टेंस इस P point का प्लस क्यू चार्ज से है उतना ही डिस्टेंस इस P point का माइनस क्यू चार्ज से भी होगा। तो यहाँ पर जो ये डिस्टेंस बनेगी इस माइनस क्यू चार्ज की फ्रॉम पॉइंट P, इसको भी मैंने क्या कंसीडर कर लिया आर, क्योंकि, अ, point P plus Q charge से जितना दूर होगा उतना ही दूर इस माइनस क्यू चार्ज से भी होगा। मैंने यहाँ पे पॉइंट P कंसीडर किया, यहाँ इस पॉइंट को मैं कंसीडर कर लेता हूँ A, यहाँ इस पॉइंट को मैं कंसीडर कर लेता हूँ B। तो ए पी, ए पी और यहाँ पर जो बी पी है वो दोनों आपस में कैसे होंगे, बराबर होंगे, क्योंकि जिस पॉइंट की हम बात कर रहे हैं, जिस पर इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी कैलकुलेट कर रहे हैं, वो किस लाइन पर है, वो equatorial line पर है। इस वजह से हमारा ए पी और बी पी कैसा होगा, वो दोनों इक्वल होंगे। क्लियर है ये पॉइंट भी आप लोगों को। अब यहाँ पर मैंने कंसीडर कर लिया कि भैया यहाँ पर जो एंगल है वो मैंने मान लिया थीटा, और यहाँ पर भी जो एंगल होगा वो भी क्या होगा आपका, वो भी थीटा होगा। ये भी क्लियर है। अब देखिए ई वन जो है और ई टू जो है, अब ना तो वो एक्स एक्सिस पे है और ना ही वो वाई एक्सिस पे है, तो क्या करें? यदि वो एक ही एक्सिस पे होते और उनकी डायरेक्शंस अपोजिट होती तो माइनस कर देते वेक्टर सम निकालने के लिए, और यदि एक ही एक्सिस पर होते और डायरेक्शन सेम होती तो वेक्टर सम निकालने के लिए उनको ऐड कर देते। अब ई वन और ई टू एक ही एक्सिस पे तो नहीं है। अब देखो ई वन ना एक्स पे है ना वाई पे है, ई टू ना एक्स पे है ना वाई पे है। अब हमें यहाँ पे इस तरीके की सिचुएशन में हम क्या कर सकते हैं, तो इस तरीके की सिचुएशन के अंदर हम जो वेक्टर क्वांटिटी होती है, जैसा कि यहाँ पे ई वन और ई टू है, तो इनको हम इनके कंपोनेंट्स में रिजॉल्व कर लेंगे। तो ई वन को इसके दो कंपोनेंट्स में रिजॉल्व करने की हम ट्राई करते हैं। तो ई वन को जब आप रिजॉल्व करोगे तो एक कंपोनेंट तो हो जाएगा ये और दूसरा कंपोनेंट हो जाएगा ये। अब देखिए कि यहाँ पर जो ये एंगल थीटा है, ये एंगल थीटा है, तो ये एंगल भी क्या होगा, ये भी एंगल थीटा होगा। क्यों थीटा होगा, ध्यान से देखिए, ये वाली जो लाइन है, ये लाइन जो आपको दिखाई दे रही है, ये लाइन, ये लाइन इस ए बी लाइन के पैरेलल है, और ये जो ई वन वाली जो लाइन जा रही है वो कॉमन लाइन है। तो इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पर जो एंगल बन रहा है और यहाँ पर जो एंगल बन रहा है वो दोनों आपस में कैसे होंगे, इक्वल होंगे। तो ये एंगल भी क्या हो गया, थीटा डिग्री का हो गया। अब आप ये इलेवेंथ स्टैंडर्ड से जानते हो, आपको ट्रिक भी मैंने बताई हुई है, और आपने किसी और टीचर से भी यदि पढ़ा होगा तो उसने भी एक ट्रिक बताई होगी कि जो आपका रिजल्टेंट वेक्टर है वो जिस लाइन के साथ एंगल बना रहा है, मतलब जिस लाइन के साथ आप उस एंगल को कंसीडर कर रहे हो, तो वो लाइन कौन सा कंपोनेंट कहलाती है, वो लाइन कहलाती है कॉस थीटा वाला कंपोनेंट। तो यहाँ पर ये जो लाइन होगी वो क्या हो जाएगा आपका, that is E one cos theta. और जिसके साथ आपने एंगल कंसीडर नहीं किया है वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बेटा आपका ई वन साइन थीटा। उसी तरीके से ई टू को भी आप रिजॉल्व कर सकते हो। तो एक कंपोनेंट तो आएगा बच्चा यहीं पे ही, इसी लाइन पे, और एक आएगा बच्चा इसका यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया। अब यहाँ भी एंगल कंसीडर करना है। अब आप ध्यान से देखिए, ये जो एंगल बना हुआ है, ये वाला जो एंगल बना हुआ है थीटा, और यहाँ पे ये जो एंगल बनेगा, ये दोनों आपस में कैसे हैं, ये दोनों आपस में अल्टरनेट एंगल्स हैं। अब यदि अल्टरनेट एंगल्स हैं तो you know that alternate angles are equal angles. Alternate angle है, दोनों ब-, जो वैल्यू होगी वो दोनों की बराबर होगी। तो ई टू देखिए, इस लाइन के, ये जो ई टू है, ई टू ये वाली लाइन, इस लाइन के साथ एंगल बना रही है थीटा डिग्री का। तो ई टू का जो ये वाला कंपोनेंट होगा इस लाइन पे, वो क्या होगा, वो होगा आपका ई टू कॉस थीटा। और ये वाला जो कंपोनेंट होगा जिसके साथ आपने एंगल कंसीडर नहीं किया है, ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ई टू साइन थीटा। ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। तो अब आपके पास कंपोनेंट्स आ गए। अब ध्यान से देखिए, E one sine theta, E two sine theta एक ही लाइन पे है, एक ही एक्सिस पे है, डायरेक्शंस अपोजिट है, तो हम सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं वेक्टर सम निकालने के लिए। E two cos theta, E one cos theta एक ही लाइन पे है, तो वेक्टर सम निकालते समय हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इनको ऐड कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं हम यहाँ पे, इनको हम ऐड कर सकते हैं। तो अब देखिए किस तरीके से इसको सॉल्व आउट करिएगा आप लोग। यहाँ से यदि मैं आपसे कहूँ कि पहले आप ई वन निकाल लीजिए, तो इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी का फॉर्मूला कैलकुलेट करने का क्या होता है, यदि मान लीजिए कि ये आपका dipole जो है वो वैक्यूम फ्री स्पेस यानी कि एयर में रखा हुआ है, तो it will be one over four pi epsilon naught. Charge क्या है, ई वन निकाल रहे हैं, ई वन जो था वो आपका प्लस क्यू चार्ज से क्रिएट हुआ था, it will be क्यू। जब आप इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी निकाल रहे हो तो चार्ज कभी भी विद साइन नहीं रखते। वैसे तो ये तो प्लस ही है, माइनस वाले में तो थोड़ी सी हमें जो है डिस्टर्बेंस क्रिएट होता, लेकिन आप ये याद रखें कि जब भी आप इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी निकाल रहे हो तो आपको माइनस साइन यूज नहीं करना है, क्योंकि it is a vector quantity, और वेक्टर क्वांटिटी में माइनस साइन कभी भी मैग्नीट्यूड को शो नहीं करता, वो तो डायरेक्शन को शो करता है। तो यहाँ पे कभी भी इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी निकालते हुए आपको कभी भी, अ, साइन जो है वो कंसिडर नहीं करना है, वो केवल पोटेंशियल के केस में करना है। तो it will be, uh, now the distance, distance is, भाई पी पॉइंट पे निकाल रहे हो, क्यू से डिस्टेंस क्या है, आर है, तो it will be R square. Okay, now it is equation number one. So आप ई टू निकालोगे तो E two will be one over four pi epsilon naught, charge Q ही है और डिस्टेंस इस पी पॉइंट के इस क्यू से कितना है वो भी आ रही है, तो ये आर स्क्वायर हो जाएगा। Equation number one and two. अब आप ध्यान से नहीं देख पा रहे हो यार कि ई वन और ई टू क्या है, दोनों इक्वल हैं। तो मैं क्या करता हूँ, ई वन और ई टू का जो मैग्नीट्यूड है मैं उसको मान लेता हूँ ए, क्योंकि इक्वल है ना यार, तो इक्वल है तो मैंने उनको ई ही मान लिया। अब जब वो खुद ई वन ई टू आपस में जो है इक्वल हैं तो उनके कंपोनेंट्स भी एक दूसरे के क्या होंगे, वो भी बराबर होंगे। जैसे कि ई टू साइन थीटा किसके बराबर होगा, ई वन साइन थीटा के बराबर होगा, लेकिन डायरेक्शन तो अपोजिट है यार, तो डायरेक्शन अपोजिट है तो ई वन साइन थीटा किसको कैंसिल कर देगी, ई टू साइन थीटा को कैंसिल कर देगी। तो ई वन कॉस थीटा और ई टू कॉस थीटा जो है वो भी आपस में इक्वल होंगे, लेकिन वो तो एक ही डायरेक्शन में है, तो एक ही डायरेक्शन में है तो यहाँ पर वो क्या हो जाएँगे, ऐड हो जाएँगे। तो यदि आप टोटल इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी यहाँ पे फाइंड आउट करोगे तो आपको टोटल इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी क्या फाइंड निकल करके आएगा, ये आएगा इट विल बी, यदि मैं इसको E T means total electrical field intensity at this point P, तो ई वन साइन थीटा और ई टू साइन थीटा तो कैंसिल हो गए ना यार, तो यहाँ पे क्या बचा है केवल E two cos theta and E one cos theta, so it will be E two cos theta plus E one cos theta, और ई टू ई वन तो बराबर है ना यार, इक्वेशन नंबर थर्ड से हमने देख ही लिया फर्स्ट और सेकंड से, तो it will be E cos theta plus E cos theta, so it will be two E cos theta, two E cos theta हो जाएगा ये। तो टोटल जो इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी इस पॉइंट पी पे जो मैंने निकाला है वो कितना आया है, टू ई कॉस थीटा। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी का मैं एक्सप्रेशन रख दूँगा और कॉस थीटा की वैल्यू मैं रख दूँगा, तो मेरे पास जो total resultant electrical field intensity थी इस पॉइंट पी पर जो equatorial line पे था इस इलेक्ट्रिकल dipole की वजह से, वो इजीली कैलकुलेट होकर के आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं इधर कर देता हूँ, तो यहाँ पे अब कॉस थीटा की वैल्यू रखना है और यहाँ पे रखेंगे हम कॉस थीटा की वैल्यू और इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी की वैल्यू भी रखेंगे, कोई सी भी रख लो यार, दोनों बराबर ही तो हैं। तो यहाँ पे पहले कॉस थीटा देखो यार, कॉस थीटा क्या होगा, देखो यहाँ पे ट्राइंगल दिख रहा है आपको, कोई सा भी ले लो, पी ओ ए ले लिया जैसे मैंने, और कैसा है ये ट्राइंगल यार, तुमको दिख नहीं रहा है क्या, ये है आपका 90 डिग्री एंगल। तो यहाँ से आपको राइट एंगल ट्राइंगल दिखाई दे रहा है पी ओ ए। अरे आप ये भी लिख सकते हो पी ओ बी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, सेम है ना यार ट्राइंगल दोनों, ये सेम एंगल, ये 90 डिग्री, तो बचा हुआ एंगल भी तो सेम ही होगा, यहाँ पे जो एंगल बन रहा होगा पी वाला वो भी बराबर होगा। तो यहाँ पे मैंने क्या लिया है, मैंने ट्राइंगल ले लिया है आपका right angle triangle P A O ले लिया है, पी ए ओ। अब ध्यान से देखना जरा यार, मुझे कॉस थीटा निकालना है ना। अब कॉस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है आपका बेस ओवर हाइपोटेनस। अब बेस कहाँ है यहाँ, बेस तो ये है ए ओ, ए ओ, और ए ओ कितना है वो ए के बराबर है, तो बेस तो कितना हो गया यार यहाँ पे ए, एच क्या है, एच है आपका पी ए, यानी कि हाइपोटेनस पी ए है, और वो आर है, और आर की वैल्यू यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे तो कितना आएगा, ये आएगा आपका Y square plus A square की power one by two according to Pythagoras theorem. उसी तरीके से ये आर भी इतना ही होगा, दैट विल बी आर। अब इस इक्वेशन नंबर फाइव को आप इक्वेशन नंबर फोर में पुट कर दो और ई की वैल्यू भी पुट कर देना यार साथ साथ ना, ई की वैल्यू भी पुट कर दो। देखो यहाँ पे कर देता हूँ मैं इसको, ये कितना हो जाएगा ई टोटल आपका, ये हो जाएगा टू इंटू ई की वैल्यू कितनी है, ई की वैल्यू आपकी है वन ओवर फोर पाई, चलो one over four pi epsilon naught तो आप जानते हो ना, इसको तो मैं के ही लिख देता हूँ, है ना, के लिख देता हूँ इसको, कॉस थीटा, सॉरी ई की पहले वैल्यू पूरी तो लिखो, one over four pi epsilon naught को लिखा है मैंने वो के, और क्या है यहाँ पे Q divide by R square and multiply by cos theta, और कॉस थीटा की वैल्यू कितनी है बेटा, ए बाई आर, ठीक है, ए बाई आर। तो ये कितना हो गया यहाँ पे ई टोटल, ये हो गया आपका, अ, two K Q A divide by R cube. This will be the total electrical field intensity at the point P. That is equation number six. And you know that dipole moment, electrical dipole moment, that is P is equal to Q into 2A, Q into 2A. So the electrical field intensity will be कितना हो जाएगा, K into P divide by R cube. K की वैल्यू लिख सकते हो one over four pi epsilon naught P divide by R cube, ये आ गया, क्लियर। अब देखिए ये जो इलेक्ट्रिकल dipole मोमेंट होता है इसके बारे में भी हम बहुत डिस्कस कर सकते हैं और किया हुआ भी है। आप इलेक्ट्रिकल dipole मोमेंट के बारे में समझना चाहते हो तो electrical dipole moment, electrical dipole moment by ROHAN Sir Physics आप टाइप करें यूट्यूब पे, आपको वीडियो मिल जाएगी, वहाँ से इलेक्ट्रिकल dipole मोमेंट समझ सकते हो। फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया है कि इंटू टू ए होता है। ये भी एक वेक्टर क्वांटिटी होता है और इस वेक्टर क्वांटिटी की डायरेक्शन कहाँ से कहाँ तक होती है, इसकी होती है बेटा माइनस चार्ज से प्लस चार्ज की तरफ। This will be, this will be the direction from minus charge to plus charge, electrical dipole moment. और यहाँ पे तो आपका जो इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी आ रहा था टोटल किसी वजह से आ रहा था, E two cos theta plus E one cos theta, और ई टू कॉस थीटा और ई वन कॉस थीटा कहाँ है, वो तो इस डायरेक्शन में है, तो रिजल्टेंट भी तो इसी डायरेक्शन में होगा, क्योंकि जो रिजल्टेंट इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी आया है वो इसके और इसके सम से ही तो आया है। तो इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी जो टोटल आ रही है उसकी डायरेक्शन क्या है, उसकी डायरेक्शन ये है। तो आप ध्यान से नहीं देख पा रहे हो, पी और इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन तो अपोजिट है। देखो ये पी की direction from minus two plus और this will be the direction of electrical field intensity. आपको दिखाई दे रहा है तो ठीक है, अदरवाइज मैं यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ। This will be the direction of total electrical field intensity. तो अपोजिट है। तो यदि आप इस फॉर्मूले का, इस मैग्नीट्यूड का वेक्टर फॉर्म लिखना चाहते हो तो कैसे लिखोगे, you have to place a minus sign. Why? Because the direction of electrical field intensity and, uh, the direction of electrical dipole moment is just opposite to each other. This will be the direction of electrical field intensity and this will be the direction of electrical dipole moment from minus charge to plus charge. This will be the direction of electrical field intensity. अरे इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी इन दोनों के सम से ही तो आई है, और इन दोनों की डायरेक्शन कहाँ है, इधर है, तो अपोजिट है वो। यहाँ पे आप प्लेस कर सकते हो, आर की वैल्यू प्लेस कर सकते हो। आर की वैल्यू जब प्लेस करोगे तो आपका कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा E T is equal to minus, sorry अब तो माइनस साइन मत लो, अब तो केवल मैग्नीट्यूड में ही चलोगे। Uh, it will be four pi epsilon naught P divide by R, यानी कि Y square plus A square की पावर वन बाई टू, ये पावर थ्री कितना हो जाएगा, three by two. Okay, three by two, clear. And, uh, यदि आप यहाँ से इसको हटाओ, इसको रिमूव करोगे ए साइन को, कैसे करोगे? मान लीजिए कि आपका जो पॉइंट पी है वो बहुत दूर है, फार अवे, यानी कि आपका जो वाई डिस्टेंस हो जाएगा वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और मान लीजिए, कंसिडर कर लीजिए कि ये वाई जो, अ, डिस्टेंस है ये इस ए डिस्टेंस से बहुत ज़्यादा ग्रेटर है, तो आप ए को नेग्लेक्ट कर सकते हो इस फॉर्मूले के अंदर से। तो जैसे ही आप ए को नेग्लेक्ट करोगे तो ए स्क्वायर हट जाएगा, तो फिर क्या होगा, वो फॉर्मूला कैसे निकल कर आएगा वो देखिए। इसको मैं यहाँ से, अ, रफ कर देता हूँ। Then it will be total electrical field intensity will be one over four pi epsilon naught, it will be P divide by Y square की टोटल पावर थ्री बाई टू। क्या आया ये, जब आपका Y is very very greater than A है, मीन्स पॉइंट पी इस इलेक्ट्रिकल डाइपोल के सेंटर से बहुत ज़्यादा दूर है, तो वो निकल करके आएगा और, अ, टू से टू आप कैंसिल कर सकते हो, तो it will be E T is equal to one over four pi epsilon naught P divide by Y cube. Okay, ये जो फॉर्मूला निकला है ना, ये one over four pi epsilon naught P divide by Y की पावर थ्री, और जब हमने एक्सियल लाइन पे निकाला था वो जो आया था वो इसका टू टाइम्स आया था, टू टाइम्स, वो कितना आया था, टू टाइम्स। यानी कि यदि मैं एक्सियल लाइन वाले की बात करूं, at axial line, at axial line, यदि मैं एक्सियल लाइन वाले की बात करूं तो वहां पर जो इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी निकल करके आई थी वो आई थी आपकी one over four pi epsilon naught two times of P divide by Y cube, ये निकल करके आई थी। तो इसका मतलब क्या है कि जो आपका इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी का मैग्नीट्यूड है equatorial line के किसी एक पॉइंट पर, वो जो है वो हाफ होता है इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी के जो एक्सियल लाइन के पॉइंट पर निकाली थी। या फिर मैं ये बोलूँ कि एक्सियल लाइन पर जो निकाला था वो टू टाइम्स होता है इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी का मैग्नीट्यूड किससे, जो मैं electrical field intensity equatorial line पर निकाल रहा हूँ। तो this is all about this lecture. और इसके अंदर हमने समझा कि आप इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी का जो मैग्नीट्यूड है वो इलेक्ट्रिकल dipole पे कैसे निकाल सकते हो, equatorial line पर कैसे निकाल सकते हो बेसिकली। तो I hope ये आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए वीडियोज़ को। और यदि फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है, तो मैंने कमेंट बॉक्स में आप जा कर के कमेंट लिख सकते हो। मैंने अपना जो है व्हाट्सएप नंबर, फेसबुक आईडी और इंस्टाग्राम आईडी डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है। फिर भी आपकी कोई दिक्कत रहती है तो आप डायरेक्ट फ़ोन कर सकते हो कि सर हमारे ये प्रॉब्लम है, आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो वेरी इजीली आप सॉल्व कराई जाएगी। जय हिंद, जय भारत।